खरगोश गौरैया के बीच में एक बिल्ली। बहुत समय पहले मोहन नगर नाम का एक अरण्य था। उस अरण्य में कई प्रकार के जानवर मिलजुल कर घुमा करते थे। उसी जंगल के किसी एक पेड़ के तने के छेद में एक खरगोश रहा करता था। रोजाना जंगल में रही हरी भरी घास चरना, झील के किनारे खेलना, सारा जंगल घूमकर पेड़ के तने के छेद में जाकर सो जाना, ऐसा हर रोज चलता था। एक दिन हर रोज की तरह खरगोश बाहर गया। उसके बाहर जाते ही कहीं से एक गौरैया आई और खरगोश के निवास में जाकर सो गई। शाम होते ही खरगोश वापस लौटा और देखा कि उसके तने के छेद में गौरैया आराम से सो रही है। अरे ओ गौरैया, तेरी इतनी हिम्मत कि तू मेरे निवास में डेरा डाल दे। चुपचाप यहाँ से बाहर निकल। क्या यहाँ इस तने के छेद में खरगोश ही रहे ऐसा नियम है? बकवास ना करो, यहाँ मैं सालों से रह रहा हूँ। तब तो और भी अच्छा, जब इतने सालों से रह रहे हो तो अब मैं रहूँगी। ये तुम गलत कर रही हो, अच्छा होगा अगर तुम चुपचाप चली जाओ। देख, तुझे पता है या नहीं मैं नहीं जानती, पर अपने महाराज शेर ने कहा है कि इस जंगल के पेड़ पौधे, झील झरनों पर सबका समान अधिकार है। तुझे नहीं पता क्या? सुनो, सिर्फ आहार के विषय में ही ऐसा नियम लागू होता है। ऐसे किसी के निवास को हड़पना सही नहीं है। तुम चाहे जो भी कह लो, मैं इस तने से बाहर नहीं निकलूंगी। ऐसा कहकर दोनों बहस करने लगे। बहुत देर तक भी उनकी बहस किसी नतीजे पर नहीं पहुंची। तब गौरैया को एक उपाय सूझा। ठीक है, अब हम और बहस नहीं बढ़ाएंगे। हमारी समस्या को सुलझाने के लिए हमें बड़ों के पास जाना चाहिए। ठीक है, अब किसके पास जाकर पंचायत बिठाएंगे? हम अपनी बिल्ली चाची के पास चलते हैं, वह हमें सही सलाह देंगी। ना बाबा, वो बिल्ली चाची तो बड़ी धोखेबाज है, चोर बिल्ली, उसके पास नहीं जाना। ऐसा कहकर खरगोश ने बिल्ली की बात बताई। उसके जवाब में गौरैया ने कहा, तो हर बात को गलत नजर से ही देख रहा है। वह बिल्ली तो न्यायवादी है, जरूर हमें सही फैसला सुनाएगी। ऐसा कहकर उसने खरगोश को पटा लिया। फिर वे दोनों बिल्ली के पास पहुंच गए। बिल्ली चाची ने दोनों को आते देखा। क्या बात है जवानों, आज कैसे इस बूढ़ी बिल्ली की याद आई?
ऐसे बड़े ही धीरे से पूछा। तब गौरैया और खरगोश ने अपने अपने पक्ष सुनाए। उन दोनों की बहस को बिल्ली चाची ने ध्यान से सुना। देखो बच्चों, मुझे याद कर मेरे पास आए, इसकी मुझे बहुत खुशी है, पर मेरी उम्र हो गई है, तुम थोड़ा पास आओ, मैं अपना फैसला सुनाती हूँ। ऐसा कहते ही खरगोश और गौरैया बिल्ली के पास आए। मौका मिलते ही बिल्ली ने झटके में दोनों को गटक लिया और जाकर सो गई। इस कहानी से हमें ये सीख मिली कि दो पक्ष के वाद विवाद का फायदा उठाने वाले लोग कम नहीं होते।